Hello guys, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. अगर कोई आपसे बोले कि bitcoin आज की डेट में आपको मिल सकता है एट अराउंड सेवन सेंट्स या एट सेंट्स, तो आप उसको मना करोगे कि नहीं करोगे? I am sure बहुत सारे लोग यहाँ पे मना नहीं करेंगे and will be very happy to buy bitcoin at that price. But ये चेंजेस जो हुए हैं किस वजह से हुए हैं एंड आगे के बुल रन के लिए हम लोगों ने क्या चीज़ें यहाँ पे प्रिपेयर रखनी है उसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते एंड किसी को भी आपने अपने crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो crypto आपके हाथ से चले गए, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। The first time when you saw bitcoin तो उसका प्राइस कितना चल रहा था ये आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। यहाँ पे काफी ऐसे लोग हैं जिनके पास पहली बार जब bitcoin इंट्रोड्यूस करा गया उन लोगों ने सीधा डायरेक्टली मना कर दिया। हम लोगों ने भी यही करा था। जब हमारे पास पहली बार कोई bitcoin लेकर आया था, बोला ये bitcoin है इसको आप परचेज कर लो, हम लोगों ने यहाँ पे डायरेक्टली मना कर दिया था बिकॉज उस टाइम पता नहीं था regarding the crypto market. And आज के टाइम में हम लोग देखते हैं तो कहीं ना कहीं रिग्रेट करते हैं कि उस टाइम में हमने btc या कोई और altcoin हमने परचेज क्यों नहीं करा। एंड आज के टाइम से उसका क्या रिलेशन है इसके बारे में भी आपको समझाएंगे। चलते एक बार कॉइन मार्केट कैप में मार्केट का हाल देख लेते हैं, बात करते हैं btc के पास्ट की एंड करंट सिचुएशन की एंड आगे बुल रन के लिए हम लोगों ने यहाँ पे कैसे प्रिपेयर्ड रहना है। सो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने सीएमसी ओपन कर दिया है। करंटली अगर बात करें ग्लोबल मार्केट की that is down 1.27%, BTC की बात करें 1.1% डाउन। अगर हम बात करें इथेरियम की दैट इज डाउन 0.85%। आज के टाइम में जहाँ पे हम लोग ये चार्ट देखते हैं हम लोगों को ये लगता है कि यार हम परचेज करें कि नहीं करें अभी crypto. काफी ऐसे लोग हैं जो यहाँ पे बैठे हुए हैं टू फॉर अनदर डेप कि वो मार्केट में परचेजेस करें। मार्केट में छोटे मोटे फॉल जो है, फ्लक्चुएशन जो है वो मार्केट में रहेंगी, शुरू से रही हैं, अभी भी रहेंगी एंड आगे भी रहेंगी continue. But does that mean कि हम लोग यहाँ पे बुल रन की प्रिपरेशन करना बंद कर दें? डज दैट मीन कि हम लोग अपने पोर्टफोलियो जो हमने बनाना है फॉर दैट बुल रन, क्या हम वो बंद कर दें यहाँ पे? एंड बुल रन कब आएगा, ये भी एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। बात करें यहाँ पे btc की तो इनके एक बार चार्ट में जाके कुछ चीजें हैं जो आपको हम यहाँ पे समझाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो करंटली हमने यहाँ पे ओपन कर दिया है btc का चार्ट फॉर वन डे। यहाँ पे अगर हम पूरा चार्ट ओपन करें BTC, you will be surprise to see the price of BTC कितना कम ये चल रहा था, अराउंड 21 सेंट्स के आसपास ये चल रहा था। थोड़ा और पीछे जाए तो अराउंड 6 सेंट्स के आसपास ये चल रहा था एंड ये चल रहा था इन 2010। आज के टाइम में जहां पे हम चार्ट जूम आउट करके देखते हैं एंड ऐसा प्राइस देखते हैं btc का, आपके साथ साथ मैं भी कहीं ना कहीं कैलकुलेटर ओपन करता हूं एंड ये सोचता हूं कि दस हजार रुपए का उस टाइम में अगर btc परचेज कर लिया होता तो आज के टाइम में हम आराम से रह रहे होते। बट द प्रॉब्लम इज लोग आज के टाइम में भी यहाँ पे btc या किसी और crypto में इन्वेस्ट नहीं कर रहे। द प्रॉब्लम इज कि आज के टाइम में जहाँ पे मार्केट नीचे है वहां पे भी वो ऑल्ट कॉइन्स परचेज नहीं कर रहे। अगर हम btc का चार्ट देखें आगे आगे क्या क्या चीजें हुई, यस फ्लक्चुएशन जो है वो हमेशा से रही btc में, कभी भी एक साइड मूव नहीं करा btc ने, ये आप देख सकते हो in the historical chart as well.
तो आज के टाइम में जो हो रहा है वो हो चुका है पहले भी। हिस्टोरिकल चार्ट भी यही बताता है कि हमेशा एक प्राइस जो है वो फ्लक्चुएट करता है crypto market का। इट हैज नेवर हैपेंड कि यहाँ पे btc एकदम ऊपर चला जाए या एकदम क्रैश कर जाए। बट उसी के साथ साथ हमने यहाँ पे अगर देखा bitcoin हाल्विंग के बाद ऑलमोस्ट एक साल के बाद हमने अगेन एक प्राइस जंप देखा जहाँ पे btc ने अपना ऑल टाइम हाई बनाया। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद काफी लोगों ने यहाँ पे प्रॉफिट्स निकाले, सेलिंग करना स्टार्ट करा btc को, बिकॉज इवेंचुअली हम लोगों को पैसा चाहिए in our bank account to ensure कि हम लोगों ने यहाँ पे प्रॉफिट बुक करा दिया एंड वो पैसा हम यूज करें फॉर डिफरेंट थिंग्स। यहाँ पे उसके बाद एक आया डिप, काफी लोग यहाँ पे अगेन नर्वस हुए। जैसी आज की सिचुएशन है वैसी ही कोई सिचुएशन पहले हो चुकी है। People were scared, people were nervous कि अब क्या होगा btc का, इतना ऊपर गया था, फॉल हुआ है, अब क्या होगा, व्हाट नेक्स्ट। लोगों ने यहाँ पे ऑल्ट कॉइन्स ढूँढने स्टार्ट करे, ऑल्ट कॉइन्स में इन्वेस्ट करना स्टार्ट करा। ऑल्ट कॉइन्स भी डिप कर रहे थे as soon as BTC started dipping. But यहाँ पे अगेन एक रैली आई छोटी सी, फिर एक डिप आया जहाँ पे अगेन हुई bitcoin हाल्विंग। उसके अगेन एक साल के बाद हम लोगों ने एक हाई देखा, अपना नया ऑल टाइम हाई बनाया btc ने। And this is the point जहाँ पे हम लोग आपको बार बार समझाते हैं btc की हाल्विंग जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है जहां पे हम लोग बात करते हैं cryptocurrency मार्केट की, जहां पे हम खाली bitcoin की बात नहीं करते हैं, हम ऑल्ट कॉइन्स की भी बात करते हैं। And most of the altcoins and BTC previously historical chart तो यही बताता है कि आफ्टर bitcoin हाल्विंग ऑलमोस्ट एक साल के बाद यहाँ पे हर crypto अपना नया ऑल टाइम हाई बनाता है। ऑलमोस्ट हर crypto, वो crypto ज्यादा आपको प्रॉफिट देगा जहां पे ज्यादा अच्छी डेवलपमेंट्स हुई हैं। यस, कुछ क्रिप्टोज ऐसे भी हैं जिनमें बिल्कुल भी मूवमेंट नहीं हुई ड्यूरिंग द टाइम्स जहां पे btc ने अपना हाल्विंग करके एक नया ऑल टाइम हाई बनाया था। बट उसके साथ साथ if you are invested in the crypto जिसपे आपको भरोसा है, जिनमें आप पढ़ते हो कि क्या क्या डेवलपमेंट हो रही है, क्या क्या रोड मैप है, so you should be confident. Market में आज की बात करें तो अगेन एक डिप के बाद हम थोड़ा एक सर्वाइवल जोन में आ गए। इसका नाम हम सर्वाइवल जोन ही रखेंगे बिकॉज यहाँ पे अभी भी काफी लोग अभी भी नर्वस हैं कि क्या होगा उनकी इन्वेस्टमेंट का आगे जाके। यहाँ पे दो चीजें एकदम क्लियर है आप लोगों ने करनी पड़ेगी। एक तो आप रिस्क लेना पड़ेगा आपने when it comes to the crypto market. Crypto market में रिस्क है, ये हम भी अग्री करते हैं and most of you agree to the point. यहाँ पे रिस्क उतना ही लेना है जितना अगर वो रिस्क उल्टा चला गया तो आप सर्वाइव कर पाओ, सो दैट आपका यहाँ पे जो घर में काम होता है या कुछ भी पैसा आपको चाहिए फॉर द नियर फ्यूचर वो आप इन्वेस्ट ना करो। कोई ऐसा पैसा फंड जरूर होते हैं हर एक के पास जो वो रखता है बुरे समय के लिए, वो पैसा मत इस्तेमाल करो in any of the crypto market. यहाँ पे कई लोग तो उधार लेके crypto market में इन्वेस्ट करते हैं, वो चीज तो बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए in the crypto market. Yes, everybody speaks about the next bitcoin halving जो कि यहाँ पे होने वाली है इन 2024। अब क्या एकदम हाल्विंग के बाद यहाँ पे प्राइस इंक्रीज होगा? शायद नहीं। यहाँ पे bitcoin के हाल्विंग जो हमने प्रीवियसली देखी है ऑलमोस्ट उसके एक साल के बाद यहाँ पे एक ऑल टाइम हाई bitcoin बनाता है।
बट उससे पहले भी एक छोटी मोटी रैली हमें यहाँ पे देखने को मिलती है जहाँ पे प्राइस जो है वो रीगेन करता है, not only for BTC but other altcoins as well. वो एक रैली जरूर हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल सकती है। बट जो हम BULL RUN यहाँ पे देख रहे हैं वो देखते हैं अराउंड 2025, क्योंकि उसके बाद यहाँ पे bitcoin हाल्विंग को अप्रॉक्सीमेटली 8 से 12 महीने यहाँ पे बीत चुके होंगे एंड उसके बाद हम लोग यहाँ पे अज्यूम करते हैं कि एक नया ऑल टाइम हाई मार्केट में बनेगा एंड वहीं पे हम लोग निकालेंगे मैक्सिमम प्रॉफिट। अब जहाँ पे हम लोग BULL RUN की बात करते हैं वहां पे दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। एक चीज हम आपको पहले ही बता चुके हैं जहां पे आप ज्यादा रिस्क नहीं लेते हो। The second important thing is कि आपके प्राइस टारगेट्स क्या होने चाहिए। काफी लोग यहाँ पे प्राइस टारगेट्स पढ़ते हैं, कुछ ऐसे टारगेट्स पढ़ते हैं जो शायद इस BULL RUN में अचीवेबल ना हो। तो यहाँ पे अगर हम चार्ट में वापस आए हैं bitcoin में थोड़ा सा हम पीछे जाते हैं एट अराउंड 2020, वहां से लेके जब bitcoin हाल्विंग हुई थी price of bitcoin started to rise and काफी लोग बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट हुए थे bitcoin में। लोगों ने बोला 50,000 तो ये क्रॉस कर देगा एंड जो कि करा भी इन दैट पीक। उसके बाद क्या हुआ, अगेन लोगों ने यहाँ पे प्रॉफिट निकालना शुरू करा, अगेन एक डिप देखने को मिला, 34,000 का btc यहाँ पे पहुंचा। Most of the people again started to buy BTC because लोगों को अब लगने लग गया था यार 50,000 तो बहुत इजीली bitcoin जो है वो क्रॉस कर देता है, it should go up till 1 lakh dollars. And BTC ने क्या करा, रिवर्सल आया वहां से। अगर btc के हम ऑल टाइम हाई की बात करें तो आप यहाँ पे साइड में देख भी सकते हो, the all time high of BTC was 68,789 dollars, जहां पे काफी लोग उम्मीद कर रहे थे कि 1 लाख डॉलर्स जो है bitcoin पहुंच जाएगा। सो कहीं ना कहीं वो एक अनरियलिस्टिक टारगेट था। उसके बाद क्या हुआ, btc वापस नीचे आया, जो करंट सिचुएशन है वहां पे बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं, काफी ऐसे लोग बैठे हैं इन btc जिन्होंने एक ऑल टाइम हाई में भी परचेज करा है, काफी उनमें से बाहर चले गए, काफी अभी तक होल्ड करके बैठे हुए हैं btc को because they are confident in the crypto market. But यहाँ पे आप लोगों के अगर रियलिस्टिक टारगेट होंगे तभी आप मार्केट में यहाँ पे सेल आउट कर पाओगे। रियलिस्टिक टारगेट होना उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना इंपॉर्टेंट यहाँ पे एक crypto चुनना है, जितना इंपॉर्टेंट यहाँ पे crypto को परचेज करना है कि कौन सा crypto आप परचेज करोगे। एक समुंदर सा है यहाँ पे crypto market पे, कौन सा crypto आप पिक करके अपने बैग में रखोगे, कौन सा altcoin आपके पास होना चाहिए, जिसके बारे में हमने कल की वीडियो में भी बात करी। इट इज इंपॉर्टेंट कि आप लोग यहाँ पे डाइवर्सिफाई करो, डाइवर्सिफाई करो according to categories of the crypto and not only according to the cryptos कि मेरे पास btc है, एथेरियम है, एक्सआरपी है, कार्डानो है, ऐसे करके नहीं। कैटेगरीज में कौन कौन से क्रिप्टोज कहाँ कहाँ फॉल होते हैं, किस कैटेगरी के कौन से क्रिप्टोज आपके पास पड़े हैं, वो भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। एंड काफी लोग यहाँ पे ये गलतियां कर रहे हैं आज भी। आज भी वो लोग देखते हैं कि कौन सा यहाँ पे crypto है जिसका प्राइस कम चल रहा है या अपने ऑल टाइम हाई से काफी नीचे गिरा हुआ है, वही परचेज करते हैं, बाकी के सारे क्रिप्टोज हम रख देते हैं साइड में। ये गलतियां ना करें तो अच्छा है आपकी इन्वेस्टमेंट के लिए। यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं, अगर हिस्टोरिकल चार्ट यहाँ पे रिपीट होता है तो हम यहाँ पे BULL RUN देख सकते हैं अराउंड 2025, जहाँ पे मार्केट अपना नया ऑल टाइम हाई बनाए एंड हम लोग यहाँ पे काफी अच्छा प्रॉफिट निकाले। बट इसी के साथ जैसा हम हमेशा बोलते हैं, hope for the best but prepare for the worst to happen, चाहे फिर वो crypto market हो या कोई और इन्वेस्टमेंट हो जहाँ पे आपने अपना पैसा जो है वो इन्वेस्ट कर रखा है, तभी आप यहाँ पे एक प्लान बी बना के चलोगे, तभी आप यहाँ पे प्रिपेयर्ड रहोगे कि मार्केट में जब सारे लोग यहाँ पे सेलिंग कर रहे हैं आप लोग कैसे बाइंग करोगे।
आज के टाइम में बाइंग करना काफी डिफिकल्ट है क्रिप्टोज को, द रीजन बीइंग क्योंकि यहाँ पे मार्केट जो है वो फ्लक्चुएट करती है। लास्ट वन मंथ का चार्ट खोले हम btc का, तो हम लोग यही कंफ्यूज रहते हैं कि किस प्राइस पॉइंट में btc को हम बाय करें। जितना आप जूम इन करोगे किसी भी चार्ट को, उतना ज्यादा कंफ्यूजन आपके माइंड में आएगी। जितना आप ज्यादा जूम इन करोगे उतना आपको लगेगा कि यार ये प्राइस पॉइंट में हमने परचेज करना था। But as soon as you zoom out in the chart, and ये काफी लोग आपको बोलते हुए सुनाई देंगे कि जब आप जूम आउट करते हो तब आपको एक बड़ी पिक्चर दिखाई देती है। एंड बड़ी पिक्चर यही दिखाई देती है कि अगर हिस्टोरिकल चार्ट रिपीट होता है इस बार भी आफ्टर दी bitcoin हाल्विंग, तो हम काफी अच्छा प्रॉफिट मार्केट से निकालेंगे। What are your thoughts regarding the next crypto bull market? जो भी आपको लगता है नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। उसी के साथ साथ be prepared for the next bull run to come in the market. कब आएगा, कैसे आएगा, कब उसकी शुरुआत होगी, यह अभी भी एक मिस्ट्री है, किसी के पास एक क्रिस्टल बॉल नहीं है। बट यहाँ पे काफी लोग ये मान रहे हैं कि बाय द एंड ऑफ 23 हम लोग यहाँ पे एक पॉजिटिव मूवमेंट देख सकते हैं इन दी crypto market, क्योंकि bitcoin हाल्विंग है इन 2024। उससे पहले अगर एक पॉजिटिव मूवमेंट आता है तो वहां पे भी काफी अच्छा प्रॉफिट हम लोगों को हो सकता है। The cryptos which we are holding for the short term, long term जो हमारे होल्ड हैं वो तो जाएंगे for the next bull run, but यहाँ पे शॉर्ट टर्म की अगर बात करें तो काफी ऐसे crypto हैं जो एक्चुअल बुल रन से पहले यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट दे सकते हैं, जैसे कि हुआ in the past with VeChain. आप लोग जाके वो वीडियो भी चेकआउट कर सकते हो। विद दैट सेड गाइस, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.